आज़ बिल्कुल भी रेड कुछ नहीं डलता है यह वाइड बिर्यानी होती है तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारी रेसिपी की तो सबसे पहले बनाएंगे हम चिकन की सीख चिकन की सीख बनाने के लिए यहां पर मैंने लिया है आधा किलो बोनलेस चिकन प्याज एक बड़ी प्याज हरी मिर्ची अपने तेस के हिसाब से कोथमिर और पौदीना एक एक हैंड़ अब मैं यह जो प्याज हरी मिर्ची कोथमि लोगे अगुर्ज नमक के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ छीघियूOT तो उस हिसाब से चिली फ्लेक्स दालिए जितना तीखा आप पसंद करेंगे यह मेरे पास ब्लैक पैपर पाउडर और यह मेरे पास बेसन जिसे चने का आटा कहते हैं तो यह है बेसन यहां पर मैं दो चमच बेसन डालूंगी और इसे में बहुत अच्छे से मिक्स कर लोंगी अब आप इसमें चाहें तो तेल डालिए या अस्ली घी डालिए या बटर डालिए और इसे मेरिनेट करने के लिए रख दीजिए एक घंटे के लिए तो देखिए यह हो गया है मेरिनेट एक घंटे के बाद मैंने इसमें तेल डाला था एक चमच भर के मैंने इसमें तेल ड अब मैं इसे सीग का शेप दे रही हूँ पैंसिल की HELP से देखें यह मैं बना रही हूँ सीग पैंसिल से ऐसे ही करके आपको सारी सीग कर लेनी है और आपको इसे आप चाहें बटर में फ्राइ कीजिए चाहें कॉंबिनेशन बटर और तेल का कॉंबिनेशन रखे मैं अक्सल सीख फ्राइब करने के लिए बटर और तेल का कॉंबिनेशन रखी हूं अगर मैंने एक चम्मच बटर लिया है तो मैं दो चम्मच तेल लेती हूं ऐसे मैं यह कॉंबिनेशन से सारी सीखे जो है मैं फ्राइब क यह तो यह मेरे पास बीस्त काजू बदाम और खशक और 15 बदाम 5 काजू और 50 ग्राम लुटपज यह वाला punya दीशता है इसमें डाल रही हूत एक प्याला दूड यह पेट भी मैंने आप구 बता दियाएं 1958 अपिफ बदा फ्रेश क्रीम की कॉनटடिटी हमेशा मायोनीस से ज्यादा होनी चाहिए अगर आधा किप मायोनीस ले रहे हैं तो अभ अब फ्रेश क्रीम पॉन और मेरे बीकलनी के सॊध़ क्रीमी मिलेडी कचए होगे और यह हो गई है। यहां मैंने आलू भी फ्राय करके रख लिए हैं अब हम चलते हैं मिसाला बिर्यानी का मसाला बनाने में जो हमारा ग्रेवी बनेगा वो तो मैंने तेल में डाल दिया हे जीरा तेज पत्ता एक बड़ी इलाईची डाली मैंने एक डालचीनी का पीस दाला है देखिए एतना एक इंच तक ऐसा डालचीनी का पीस चार छोटी इलाइची और मैं इसमें डालूंगी लॉंग और काली मिर्च तो यह सारे गरम मसाले आपको डालना है आप चार-पांच लॉंग डाल दीजिए 6-7 काली मिर्च डाल दूजिए तेस पत्ता हरी इलाइची ब्लैक इलाइची जीरा और डालचीनी यह सारी चीज़ा डाल दीजिए जब यह अच्छे से स्प्लटर हो जाए और आपको इसकी खुश्बू आने लगे उसके बाद आपको इसमें डालना है प्याज मैंने तीन मीडियम साइज की प्याज मैंने इसको यहाँ पर ऐसे कट करके रखिए बारिक-बारी कट की है स्लाइसे नहीं किये है मैंने अब यह प्याज आप इसमें डाल दीजिए और आपको प्याज को थोड़ा सा ब्राउन होने तक इसे आपको बूनना है जैसा हम ब्रिस्ता करते हैं वैसा नहीं बस आपको इसको करना है तो आप इसे अच्छे से ब्राउन होने दीजिए आप इसी के बीच में आप इसमें डाल दीजिए अधरकलसन का पेस अधरकलसन का पेस यहां पर मैंने लिया है दो चमच दो बड़े चमच मैंने अधरकलसन का पेस ली हूँ अब मैं डालूंगी इसमें हरी मिर्ज यह मैंने क्रस्ट हरी मिर्च ढली है देख़े अभी जो हमारी ग्रेवी थे उस में बेहुत चाहला क्रीम है तो वह ऑघ्रफ़्ञ मिर्च थोरी ज्यादा पड़ती है, मैंने इसमें भी 15 स्भी जाली और इसमें नमक और ब्लाक पेपर पाउडर तो अद्रकलसन का पेस्ट हरी मिर्ची नमक और ब्लाक पेपर पाउडर यह डाल दिया मैंने अब यह मैं डाल रहे हूं एक कप भर कर दही और यह आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स कि जब आप दही डालेना तो आपका फ्लेम जो है वो स्लो होना च और वह ग्रेवी में अलग वाइट वाइट ऊपर वह अच्छा नहीं लगता तो जब तक आपका दही नहीं भूना बूनता है जब तक आपको का फ्लेम जो है वह स्लो रखना यह देखिए यह अराम से पर अच्छे से दही को बहुन लोंगी यह देखिए पांच दस मिनिट लगेंगे आपको slow flame पर लेकिन बहुत अच्छी आपकी gravy ready होगी अगर आप दही को slow flame पर पकाएंगे तो यह देखिए यह मैं दही को slow flame पे पका रही हूं और यह ऐसा color जब आपको ऐसा लगे तेल उपर आ जाए तब मैं इसमें मिला रही हूं यह मेरे पास fry किये हुए आलू है मैंने इने तेल में fry कर लिया था और यह है मेरी सीग मैंने एक एक सीग के दो-दो पीस कर दिये हैं यह आप सिर्फ इसका लुक देखिए यह इतना जबरदस्ता क्रीमी ग्रेवी बनती है और इतनी टेस्टी बनती है ना इंशालला अगर आप मिर्ची का quantity इसमें अच्छा रखना अगर आपने मिर्ची का quantity और ब्लाक पैपर और यह सारे spices quantities है ना आपने अच्छे से डाले ज अच्छे से एक दो मिक्स कर लूंगी और बस मैंने चूला बंकर दिया अब यहां पर मैं लेयरिंग की तैयारी कर रही हूं मैंने चावलों को बॉइल कर दिया है बासमती चावल लिये है मैंने आधा किलो और उसे मैंने नमक और तोड जीरा ऑलोंग इलाइची और तेज़ पत्ते के साथ बॉल कर लिया है जैसे हम नौरमली भिर्यानी के चावल बॉल करते हैं अब देखिए देख्ची में सबसे पहले मैंने नीचे थोड़ा सा तेल डाला है और उसमें मैं नीचे से थोड़े चावल डालूंगी ज्यादा नहीं क्यों नीचे मैं चावल डाल रही अब देखिए यह जो मेरा पूरा मिक्शर है सीख का उसके उपर मेरे पास हाड बॉयल एक्ज है मैंने हाड बॉयल किया एक्ज को और उनको एक अंडे की चार तुकड़े करके मैंने इसके उपर बिच्छा दिया थोड़ा सा कोथ में डाल रही हूं और अब यह जो मेरे बा क्योंकि चावल ज्यादा है मसालों में भी ज्यादा तेल नहीं है तो मैंने तीन चमश तेल डाला है और यहां पर यह जो आप मेरा चमश देख रहें जिसे हम टी स्पून बोलेंगे वह है चार चमश मैंने इसमें दूट डाला और मैंने इसमें पांट-छे ड्रॉप पर चाहे तो दम में पका लिजिए तवा रखकर यह स्लोग फ्लेम पर आप चाहे तो आप इसे लोग पर आपको पकाना है 25 मिनट यह देखिए यह हमारे चावल कितने अच्छे और यह देखे बिर्यानी का आप कलर देख सकते हैं और बिल्कुल भट्यारों के जैसी यह सर्फ कीजिए कचुंबर के साथ और शेयर कीजिए मुझे कमेंट कीजिए कैसी लगी आपको आज की रेसिपी चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए फिर मिलती हूँ आप से इंशाला तब तक के लिए आला हाफिज